नमस्कार दोस्तों, India strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी घटना की, एक ऐसे इंसिडेंट की जो इंडियन आर्मी के पराक्रम, साहस और शौर्य का श्रेष्ठ एग्जाम्पल बनकर निकला। हम बात करने वाले हैं कारगिल युद्ध के बारे में। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। तो जब से भारत का पार्टीशन हुआ है, जब से पाकिस्तान का जन्म हुआ, जब से भारत आजाद हुआ, तभी से पाकिस्तान की नजर कॉन्स्टेंटली भारत के ऊपर है। वो पूरे भारत को अपने कब्जे में लेना चाहता है और इवेंचुअली उसका इस्लामीकरण करना चाहता है। अब ये बात कई बार पाकिस्तान के कई सारे नेताओं और आर्मी के लोगों के द्वारा कही गई है। तो उसी के ऊपर चलते हुए हम ये पर्टिकुलर क्लेम कर रहे हैं कि वे लोग पूरे भारत पर कब्जा करना चाहते हैं और उसको नाम दिया गया है गजवाए हिंद। तो उसी पर चलते हुए जब से पाकिस्तान का जन्म हुआ तभी से वो लोग भारत के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं और उसकी शुरुआत वे लोग कर रहे हैं kashmir से। उसी पर चलते हुए उन्होंने अक्टूबर 1947 में ही, यानी कि आजादी मिलने के कुछ ही महीनों के बाद, उन्होंने आजाद kashmir को, जिसको पीओजे के यानी कि पाक ऑक्यूपाइड jammu kashmir भी कहा जाता है, उसको अपने कब्जे में ले लिया। और उसके बाद 1948 में नॉर्दर्न पार्ट में जो गिलगित बाल्टिस्तान का विस्तार है, जिसको हम लोग पीओके के नाम से जानते हैं, पाक ऑक्यूपाइड kashmir, उसको 1948 में अपने कब्जे में ले लिया। उसके बाद से एक श्रृंखला चली भारत पाकिस्तान युद्ध की और उसमें कई सारी अलग अलग घटनाएं हुई और साथ ही में उन्होंने प्रॉक्सी वॉर भी शुरू कर दिया था। वहां से पाकिस्तान से जिहादियों को, आतंकवादियों को, उग्रवादियों को ट्रेन करके यहाँ पर kashmir में भेजना शुरू कर दिया था, जिसके चलते पाकिस्तान में कॉन्स्टेंटली इंस्टेबिलिटी बनी रहती थी। ये जो पूरी स्ट्रेटेजी है वो आज भी कार्यरत है, जिसके चलते हम लोग आज भी jammu kashmir में अलग अलग जगहों पर आतंकवादी हमले होते हुए देखते हैं। लेकिन आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में, आज के इस खास दिन पर हम लोग बात करेंगे कारगिल युद्ध के बारे में। उसके लिए हमको जाना होगा 1998-99 में। अब जो लोग कारगिल युद्ध के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं उनके मन में ये सवाल जरूर उठा होगा कि अगर वो कारगिल युद्ध 1999 के मई से लेके जुलाई तक में हुआ था तो फिर 1998 का क्या महत्व है। ये सवाल बहुत ही लेजिट है, बहुत ही स्वाभाविक है। तो ये जो पूरी कहानी है उसकी शुरुआत होती है अक्टूबर 1998 से, जब जनरल परवेज मुशर्रफ, जो कि इस पूरे कारगिल युद्ध का एक की प्लेयर था, जिसने ये पूरी स्ट्रेटेजी बनाई थी और इम्प्लीमेंट की, वो पाकिस्तान आर्मी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तौर पर, यानी कि पाकिस्तान आर्मी के चीफ के तौर पर, हेड के तौर पर चुना गया था। उसकी भी जो मेंटालिटी थी वो भी सेम थी जैसे कि दूसरे पाकिस्तानियों की है कि पूरे भारत पर कब्जा करना, गज़वाए हिंद करना और उसके लिए शुरुआत kashmir से करना। लेकिन मुशर्रफ के सीओएएस बनने के कुछ ही महीनों के बाद उस समय के जो भारत के प्रधानमंत्री थे atal bihari vajpayee जी, वे लाहौर गए 20 फरवरी 1999 को। उनका जो वहां जाने का मकसद था वो बेसिकली भारत और पाकिस्तान के रिश्तों को अच्छा करने का था, जिसके चलते 21 फरवरी 1999 को lahore agreement किया गया। ज्यादा टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाते हैं, लेकिन उसकी अगर हाईलाइट देखें तो इस पर्टिकुलर अग्रीमेंट के अंतर्गत भारत और पाकिस्तान दोनों ही रिस्पॉन्सिबली बिहेव करेंगे और दोनों में से कोई भी एक दूसरे के ऊपर हमला नहीं करेगा। ये था lahore agreement जो कि 21 फरवरी 1999 को हुआ था और इसको साइन किया था उस समय के भारत के प्रधानमंत्री atal bihari vajpayee जी और उस समय के पाकिस्तान के जो पीएम थे nawaz shareef, उन्होंने। लेकिन ये जो पूरी कारगिल युद्ध की घटना है वो उसके पहले से ही शुरू हो गई थी। जैसे कि हमने आपको आगे कहा कि जनरल परवेज मुशर्रफ जैसे ही पाकिस्तान आर्मी का हेड बना, उसने तुरंत ही अपना काम शुरू कर दिया और दिसंबर 1998 से लेकर फरवरी 1999 तक पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान पैरामिलिट्री के कुछ जवान गिलगित बाल्टिस्तान के विस्तार से कारगिल के आसपास के इलाकों में घुसपैठ शुरू कर दी, इन्फिल्ट्रेशन शुरू कर दिया था। लेकिन ये जो पर्टिकुलर lahore agreement हुआ फरवरी में, उस समय उन लोगों ने अपनी गतिविधियां रोक दी थी। जो लोग ऑलरेडी भारत में घुस चुके थे उन लोगों को उस समय जो कश्मीरी मुस्लिम्स थे उनमें से कुछ लोगों का सपोर्ट हासिल था, तो वे लोग काफी अच्छे से भारत में पनाह ले चुके थे और kashmir में अलग-अलग जगहों पर छुप चुके थे। lahore agreement के कुछ ही महीनों के बाद 3 मई फिर से पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान पैरामिलिट्री के सोल्जर्स ने घुसपैठ शुरू की कश्मीरियों का वेश लेकर। 5 मई को भारतीय सेना को इस घुसपैठ के बारे में पता चला तो उन्होंने तुरंत ही 5 मई को पेट्रोल पार्टी भेजी उस पूरे इलाके की छानबीन करने के लिए, और अगर ऐसा कोई भी व्यक्ति संदिग्ध मालूम पड़ता है तो उनको ढूंढ निकालने के लिए, उनको पकड़ने के लिए या फिर उनको वापस पीओके में भगाने के लिए। अब उस समय वो जो पेट्रोल पार्टी निकली थी और उस समय जो इंडियन आर्मी का स्टेट था उनको ये पता नहीं था कि ये जो घुसपैठिए आए हैं वो आम जिहादी नहीं है जिनको पाकिस्तान धीरे धीरे करके एक एक करके kashmir में भेजता है। ये थे पाकिस्तान आर्मी के ट्रेन सोल्जर्स और पैरामिलिट्री के पर्सनल। तो वे लोग काफी ही ट्रेन थे और उन लोगों के सामने एनकाउंटर के दौरान उस समय भारतीय सेना के 5 जवान वीर गति को प्राप्त हुए। उसके बाद 9 मई को पाकिस्तान आर्मी ने कारगिल और उसके आसपास के इलाकों में द्रास के पास, बटालिक के पास और अन्य इलाकों में हेवी आर्टिलरी फायरिंग का कवर देते हुए कई सारे अन्य पाकिस्तानी आर्मी और पैरामिलिट्री के पर्सनल्स को भारत में घुसाया।
अब ये जो इलाका है, वो तकरीबन 160 से 200 किलोमीटर का है। तो इस पूरे इलाके में पाकिस्तान आर्मी के और पाकिस्तान पैरामिलिट्री कई सारे लोग ऑलरेडी भारत में, kashmir में घुस चुके थे। जैसे ही इस बड़ी घुसपैठ का पता चला, इंडियन एयरफोर्स ने ऑपरेशन सफ़ेद सागर लॉन्च किया सबसे पहले 26 मई को, और उन्होंने इन घुसपैठियों के छुपने के कई सारे इलाकों के ऊपर हमला बोल दिया। लेकिन इसी के बीच 27 मई को पाकिस्तान आर्मी की जो एयर डिफेंस सिस्टम है, उसमें अंजा नामक एक surface to air missile system थी, जिसने इंडियन एयरफोर्स के एक मिग 21 और एक मिग 27 को मार गिराया। उसमें एक व्यक्ति flight lieutenant Nachiketa Pakistan army के पीओडब्ल्यू बन गए। पीओडब्ल्यू यानी कि प्रिजनर ऑफ़ वॉर, यानी कि सामने वाली सेना का जो सैनिक दूसरी सेना के पास पकड़ा जाता है, उसको पीओडब्ल्यू कहा जाता है। तो इस पूरी घटना में एक व्यक्ति पाकिस्तान आर्मी का पीओडब्ल्यू बना। अभी तक जो ऑपरेशंस किए गए, वो ऑपरेशन सफ़ेद सागर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स ने किए थे। लेकिन अब पाँच जून को आखिरकार इंडियन आर्मी को ये पूरी घुसपैठ का और ये पूरे प्लान का पता चला। जैसे ही उन लोगों को पता चला कि ये जो लोग घुसे हैं, वे लोग कोई आम जिहादी नहीं, बल्कि खास ट्रेनिंग लेकर भारत में घुसे हैं या फिर संभवतः पाकिस्तान आर्मी के लोग हैं। तो उसी के चलते इंडियन आर्मी ने आखिरकार ये पूरे 160 से 200 किलोमीटर के विस्तार में ऑपरेशन विजय लॉन्च कर दिया। इस ऑपरेशन विजय के अंतर्गत भारतीय सेना ने इस तकरीबन 200 किलोमीटर के विस्तार में अपने दो लाख सैनिक उतारे थे। सभी सैनिक अलग अलग जगहों पर अलग अलग टुकड़ियों में जा रहे थे और धीरे धीरे करके उन्होंने मुश्को, द्रास और अन्य कई जगहों को पाकिस्तानी आर्मी के चंगुल से छुड़ाया। इन सभी के बीच में तोलोलिंग की एक जंग हुई थी, जो कि मुश्को और द्रास के नज़दीक में है। वहाँ पर एक जंग हुई थी और उसको भारतीय सेना के ग्रेनेडियर्स ने जीत लिया था। तो उसी के चलते भारतीय सेना का जो कॉन्फिडेंस था वो और भी ज़्यादा बढ़ गया और उसके साथ ही जो पाकिस्तान आर्मी थी उनके सामने उन लोगों में एक डिफीट की भावना, एक हार की भावना पैदा हो गई थी, जिसके चलते धीरे धीरे करके अलग अलग एरियाज में से पाकिस्तान आर्मी के कई सारे जवान और ऐसे कई सारे कश्मीरी भी जो इन पाकिस्तानियों को सपोर्ट कर रहे थे, वे लोग पीछे हट करने लगे थे। धीरे धीरे करके भारतीय सेना ने कई सारे इलाकों पर वापस अपना कब्जा ले लिया था और वहाँ पर पाकिस्तान आर्मी को परास्त कर दिया था और पीछे हट करने पर मजबूर कर दिया था। अब इसके बाद एक निर्णायक जंग हुई, the battle of Tiger Hill. इस पर्टिकुलर जंग में टाइगर हिल नामक 16,700 फीट ऊँची एक पहाड़ी पर दुश्मन उसकी पीक पर, उसके टॉप पर कब्जा करके बैठा हुआ था। जब कोई भी व्यक्ति टॉप पर होता है और उसके सामने वाला उसका दुश्मन अगर नीचे से हमला कर रहा होता है तो जो टॉप पर होता है उसको हमेशा ही एक एडवांटेज रहता है और जो लोग नीचे से हमला करते हैं उनको और भी ज़्यादा अग्रेसिवली और और भी सेना लेकर हमला करना पड़ता है। ये एक ज्योग्राफिकल फैक्ट है कि जो हायर अल्टीट्यूड पे बैठा है, उसको हमेशा ही एक वेंटेज पॉइंट मिलता है तो उसी के चलते उसके पास एक एडवांटेज होता है। उस समय टाइगर हिल के पास भारतीय सेना की तीन रेजिमेंट्स उपस्थित थी। एक थी सिख रेजिमेंट, एक थी नागा रेजिमेंट और तीसरी थी 18 ग्रेनेडियर्स। अब ये जो 18 ग्रेनेडियर्स हैं, वो रिसेंटली तोलोलिंग में जंग जीत कर आए। इन तीनों रेजिमेंट्स ने मिलकर टाइगर हिल की जो परिस्थिति उसका आकलन किया और अल्टीमेटली एक प्लान बनाया कि वे लोग टाइगर हिल को सभी दिशाओं से घेर लेंगे और सभी दिशाओं से एक साथ चढ़ाई करना शुरू करेंगे। अब ये जो अपहिल क्लाइंब था, वो काफ़ी स्टीप था, जिसके चलते उन लोगों के लिए काफ़ी सारी चैलेंजेस थी। साथ ही में उस समय का जो टेम्परेचर बताया जा रहा है, वो माइनस फिफ्टीन से माइनस इलेवन डिग्री सेल्सियस का बताया जा रहा है। तो इतनी ठंड में इतने स्टीप क्लाइंब के ऊपर चढ़ना और वो भी दुश्मनों की नज़र में ना पड़ते हुए ऊपर चढ़ना, ये एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क था। लेकिन भारतीय सेना की तीनों रेजिमेंट्स ने, नागा रेजिमेंट, सिख रेजिमेंट और 18 ग्रेनेडियर्स ने अपने साहस, शौर्य और पराक्रम का उत्कृष्ट उदाहरण देते हुए उन्होंने अलग अलग दिशाओं से चढ़ाई शुरू कर दी। धीरे धीरे करके वे लोग ऊपर चढ़ते गए, कई सारे घंटे गुजर गए उन लोगों को काफ़ी हद तक समिट तक पहुँचने के लिए। जैसे ही सबसे पहले 18 ग्रेनेडियर्स समिट के पास पहुँचने वाली थी, उसी समय ऊपर से दुश्मनों ने उन लोगों को देख लिया 18 ग्रेनेडियर्स को देख लिया। देखने के साथ ही उन लोगों ने फायरिंग शुरू कर दी, फायर फाइट शुरू हो गई थी। फायर फाइट का पता चलते ही एक तरफ़ से सिख रेजिमेंट ने और दूसरी तरफ़ से नागा रेजिमेंट ने अपने साहस का उत्कृष्ट उदाहरण देते हुए दो अलग अलग दिशाओं से पीक पर बैठे हुए दुश्मन के ऊपर हमला कर दिया, जो फायर फाइट कुछ और घंटों तक चली और अल्टीमेट भारतीय सेना टाइगर हिल अपने कब्जे में ले लिया। ये जो पूरी बैटल थी, ये जो पूरी जंग थी, the battle of Tiger Hill, वो शुरू हुई थी उनतीस जून से और वो खत्म हुई पाँच दिन के बाद चार जुलाई को। पाँच दिन भारतीय सेना की तीन अलग अलग रेजिमेंट के कई सारे जवान धीरे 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 करके दुश्मन को अपने चंगुल में फंसा रहे थे और फंसाने के साथ ही उसको परास्त किया और टाइगर हिल फिर से भारत के कब्जे में ले ली। हम लोग ज़्यादातर जो इमेजेस देखते हैं कारगिल युद्ध से जुड़ी हुई, वो इस टाइगर हिल पर भारतीय झंडा लहराने की है, जहाँ पर इन तीन रेजिमेंट्स ने मिलकर इस पर्टिकुलर हिल को जीता। उसके बाद भी कुछ इलाके ऐसे थे जहाँ पर संभवतः पाक आर्मी के कुछ सोल्जर्स छिपे हुए थे, तो इंडियन आर्मी ने ऑपरेशन चालू रखे और 14 जुलाई को अल्टीमेटली भारतीय प्रधानमंत्री atal bihari vajpayee जी ने ऑपरेशन विजय की सफलता की घोषणा की। उसके बाद भी वहाँ पर ऑपरेशन चालू थे और ऑफिशियली 26 जुलाई 1999 यानी कि आज से ठीक 25 साल पहले कारगिल युद्ध खत्म।
ये जो पूरा युद्ध हुआ, जो तकरीबन तीन महीने चला अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल रिकॉर्ड्स, उसमें 527 सोल्जर्स वीर गति को प्राप्त हुए, तेरह सोल्जर्स जख्मी हुए, एक प्रिजनर ऑफ वॉर बना जिसको बाद में पाकिस्तान आर्मी ने लौटा दिया, एक मिग 21, एक मिग 27 और एक इंडियन एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर एम आई सेवेंटीन डिस्ट्रॉय हो गया। तो इसी प्रकार से कारगिल युद्ध के दौरान भारतीय सेना ने, भारत ने, हम लोगों ने कई सारे जवान गंवाए, लेकिन फिर भी उन लोगों ने अपनी जान देकर और बाकी के भारतीय सेना के सोल्जर्स ने पाकिस्तान आर्मी की जान लेकर और उनको वापस भगाकर भारत की जो अखंडता है उसको कायम। इसके लिए हम जो जवान वीरगति को प्राप्त हुए हैं उनको श्रद्धांजलि देते हैं और साथ ही में इस पूरी जंग में जिन्होंने किसी भी प्रकार से अपना योगदान दिया है उनको नमन करते हैं, उनको साधुवाद करते हैं। भारत को आप सभी गर्व। तो दोस्तों, ये थी भारतीय सेना के साहस, पराक्रम और शौर्य का श्रेष्ठ उदाहरण देती कारगिल युद्ध की गाथा। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में जरूर बताएँ। इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस युद्ध के बारे में, इसकी डिटेल्स के बारे में, इसके पूरे घटनाक्रम के बारे में जान सकें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।